नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की ग्यारह June दो हज़ार इक्कीस और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। आज देखो हिंदू में आर्टिकल्स हल्के हैं, मतलब ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स निकलते नहीं मेंस के पर्सपेक्टिव से, कुछ कुछ निकलते हैं जो हम यहीं पर डिस्कस करते हैं। जैसे यहाँ पर जो आर्टिकल है वो अफ्रीका में साहिल रीजन से संबंधित है। एक बार आप लोकेशन देखिए साहिल रीजन की। प्री में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि साहिल रीजन में अफ्रीका में कौन कौन से देश आते हैं, तो ये सारे देश आते हैं। ये एक सेमी एरिड रीजन है। अभी क्यों न्यूज़ में है? देखो ये साहिल रीजन अफ्रीका का इसलिए न्यूज़ में है क्योंकि यहाँ पे आतंकवाद बढ़ता जा रहा है। हाल ही में बुर्किना फासो, ये जो देश है ना बुर्किना फासो, यहाँ पर एक टेरर अटैक हुआ जिसमें एक सौ साठ लोगों की जान चली गई। और मेनली देखो यहाँ पे इस्लामिस्ट जो टेररिज्म है वो फैल रहा है। इससे पहले नाइजर, नाइजीरिया, इन देशों के बॉर्डर एरियाज में भी काफ़ी सारे अटैक्स किए गए थे आतंकवादियों के द्वारा और उसमें भी बहुत सारे जो लोग हैं उनकी जानें गई थी। मेनली देखो चार आतंकी संगठन यहाँ पे ऑपरेट कर रहे हैं। अब टेररिस्ट ग्रुप्स के नाम तो यूपीएससी नहीं पूछेगी, लेकिन ये नाम है I S G S, Islamic State of Great Sahara, Islamic State West African Province, Jamaat Nasr al Islam wal Muslimin, local al Qaeda branch है जो कि माली में, और इसके बाद सबसे लास्ट में बोको हराम। बोको हराम के बारे में तो आपने सुना होगा, ये तो पुरानी ऑर्गेनाइजेशन है। अब इन चार में से देखो I S G S यानी Islamic State of Great Sahara और जमात नसर, इन दोनों के बीच में अलायंस है, दोनों मिलकर काम कर रहे हैं बुर्किना, माली, नाइजर के बॉर्डर रीजन्स में। आप देख लीजिए यहाँ पे है बुर्किना फास बुर्किना फासो, ये नाइजर, माली, ये जो बॉर्डर इलाका है ना तीन देशों का, यहाँ पे इन दो ऑर्गेनाइजेशंस का जो अलायंस है वो मिलके काम कर रहा है और अपनी जड़ें जमाने की कोशिश कर रहा है। क्वेश्चन उठता है कि आखिरकार अफ्रीका में इस साहिल रीजन में आतंकवाद फैल क्यों रहा है। देखो जब इराक और सीरिया में से इस्लामिक स्टेट को ख़त्म कर दिया गया तो बहुत से मिलिटेंट्स भागकर इस रीजन में आ गए। अब इस रीजन में गरीबी काफ़ी ज़्यादा है और मुस्लिम्स की संख्या भी अच्छी खासी है, तो इन्हीं सब चीज़ों का फ़ायदा उठा के जो आतंकवादी हैं वो अपनी जड़ें इस रीजन में जमाने की कोशिश कर रहे हैं। इंस्टेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है इस रीजन में। जैसे देखो लीबिया की बात करें, ऊपर का देश है, लीबिया में गद्दाफी का रूल था दो हज़ार ग्यारह तक, लेकिन नाटो ने इंटरवेंशन किया, उसके बाद से अभी तक स्टेबिलिटी नहीं आ पाई है लीबिया में। उसी प्रकार से माली में भी इंटरवेंशन किया गया था फ्रांस के द्वारा दो हज़ार तेरह में, लेकिन इंटरवेंशन तो कर देते हैं ये मेजर कंट्रीज फ्रांस, यू एस ए, लेकिन स्टेबिलिटी नहीं प्रोवाइड कर पाते और एनार्की क्रिएट हो जाती है, कैओस क्रिएट हो जाता है उस देश में, सिविल वार स्टार्ट हो जाता है। दो तीन एग्जाम्पल से हमने समझा। अभी देखो यू एस फ्रांस कोशिश तो कर रहे हैं कि इस रीजन में स्टेबिलिटी आए, लेकिन वो कोशिश इनफ नहीं है। कोई यू एन सेंटर्ड प्रोसेस होनी चाहिए जिसकी सहायता से इन देशों को इतना कैपेबल बनाया जा सके कि इन देशों में जो इस्लामिक टेररिज्म जड़ें जमा रहा है उस टेररिज्म को पूरी तरह से खत्म किया जा सके। इसलिए इन देशों को उतना कैपेबल बनाना जरूरी है, क्योंकि देखो जैसे सीरिया और इराक में इस्लामिक स्टेट ने अपनी सत्ता इस्टाब्लिश कर ली थी, उसी प्रकार से इनमें से किसी भी देश में अगर इस्लामिक स्टेट अपनी जड़ें जमाता है तो ये पूरे वर्ल्ड के लिए अच्छा नहीं है। मतलब ना सिर्फ अफ्रीका के लिए ये अच्छा नहीं होगा बल्कि पूरे वर्ल्ड में भी ये इंस्टेबिलिटी प्रोवाइड करने का काम करेगा। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे ये देखो, थोड़ा पॉलिटिक्स थोड़ा फेडरलिज्म से संबंधित है। पॉइंट तो दो तीन निकल के आते हैं, लेकिन नाम लेके उन पॉइंट्स को इस्तेमाल करना थोड़ा डिफिकल्ट है। कुछ दिनों पहले की कंट्रोवर्सी है, आपको याद होगा, साइक्लोन यास आया था देश के ईस्टर्न इलाके में और प्रधानमंत्री मोदी गए थे वेस्ट बंगाल में। साइक्लोन के बाद जो तबाही मची है उसको सुपरवाइज करने के लिए, मतलब रेस्क्यू ऑपरेशंस और रिलीफ ऑपरेशंस को सुपरवाइज करने के लिए। तो कंट्रोवर्सी ये हुई थी कि प्रधानमंत्री मोदी को कुछ देर तक इंतजार करना पड़ा और वेस्ट बंगाल वेस्ट बंगाल के जो मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी, वो देर से मीटिंग में पहुंची अपनी चीफ सेक्रेटरी के साथ में, और उन्होंने सिर्फ एक पेपर दिया और पेपर देकर वो चली गई। अब पॉलिटिक्स में तो हम जाएंगे नहीं क्योंकि आंसर्स में ये सब चीज़ें तो लिख नहीं सकते। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद देखो सेंट्रल गवर्नमेंट ने नोटिस जारी कर दिया चीफ सेक्रेटरी को कि आपने प्रधानमंत्री मोदी की मीटिंग अटेंड नहीं की तो आपके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी, आप रिप्लाई दीजिए। और बुला लिया गया वेस्ट बंगाल के चीफ चीफ सेक्रेटरी को सेंटर में डेपुटेशन पर काम करने के लिए। तो राइटर ये कहते हैं, देखो पहली तो बात, जब सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट कैडर से किसी आई ए एस ऑफिसर को बुलाती है ना, तो स्टेट के साथ कंसल्टेशन जरूरी होती है। पूछा ही नहीं, सीधा बुला लिया गया। दूसरा, आखिरी डे था रिटायरमेंट का चीफ सेक्रेटरी का, उनको तीन महीने की एक्सटेंशन मिली थी, लेकिन उन्होंने एक्सटेंशन नहीं ली और उसी दिन वो रिटायर हो गए। मतलब आखिरी दिन, सर्विस के आखिरी दिन डेपुटेशन पे बुलाना, ये तो देखो अपने आप में थोड़ा अजीब है। उसके बाद सेंट्रल गवर्नमेंट के सोर्सेज ने कहा कि वेस्ट बंगाल के चीफ सेक्रेटरी ने प्रधानमंत्री मोदी की मीटिंग को अटेंड नहीं किया तो डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट दो हज़ार पाँच के तहत उनके खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है। तो इसके जवाब में राइटर कहते हैं, देखो ये तब होता है जब डिजास्टर को मैनेज करने के लिए सरकार की तरफ से ऑफिसर्स को कुछ आदेश दे दिए गए हों और उस आदेश को मानने से ऑफिसर ने इनकार कर दिया है, तब कार्रवाई की बात आती है। और वैसे डिजास्टर मैनेजमेंट जो है ये तो स्टेट के डोमेन में आता है, लोकल लेवल पे डिजास्टर को मैनेज करने के लिए ऑपरेशंस चलाए जाते हैं, वो बात अलग है। पिछले कुछ सालों में स्टेट ने डिजास्टर मैनेजमेंट का कुछ स्पेस जो है वो सेंटर के सामने कंसीव कर लिया है। क्यों? क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट को फंड्स की आवश्यकता होती है, टेक्निकल एक्सपर्टीज की आवश्यकता होती है, लॉजिस्टिक्स की आवश्यकता होती है, इसलिए सेंटर का जो दखल है वो डिजास्टर मैनेजमेंट में इंक्रीज हो गया है। अदरवाइज काम तो ये स्टेट का ही होता है डिजास्टर को मैनेज करना। नेक्स्ट, चीफ सेक्रेटरी उस समय वेस्ट बंगाल की मुख्यमंत्री के साथ थे, तो जिसको वो रिपोर्ट करते हैं चीफ सेक्रेटरी स्टेट के, वो किसको रिपोर्ट करते हैं? सी एम को रिपोर्ट करते हैं। तो वो उस समय अपने सुपीरियर ऑफिशियल के साथ थे, तो उन्हीं की बात मानेंगे क्योंकि वो अभी स्टेट कैडर में हैं। स्टेट कैडर में जब कोई ऑफिसर होता है तो वो किसकी बात मानता है? स्टेट गवर्नमेंट की बात मानेगा, वो सी एम की बात मानेगा। हाँ, प्रधानमंत्री मोदी की मीटिंग्स अटेंड करना ये बेसिक कर्टसी होनी चाहिए थी जो कि नहीं दिखाई गई। देखो, कुल मिला के ये तो आपको भी समझ में आ ही रहा होगा कि पिछले कुछ समय में West Bengal government, central government दोनों की तरफ से काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हुई हैं जिससे इंस्टीट्यूशंस कमज़ोर हो रही हैं। इंस्टीट्यूशंस का कमज़ोर होना देश हित में नहीं है, ये बात हमने काफ़ी बार डिस्कस की है। पॉलिटिकल पार्टीज आएंगी जाएंगी, नहीं बनेंगी, टूटेंगी, सरकारें भी आती जाती रहेंगी, लेकिन इंस्टीट्यूशंस कमज़ोर हो जाते हैं ना, तो इससे देश की डेवलपमेंट पर, देश में डेमोक्रेसी के मजबूत होने पर फर्क पड़ता है। आज के समय में हम टी एन सेसान को क्यों याद करते हैं जब भी आर्टिकल आता है? उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर छियानवे के बीच में वो इलेक्शन कमिश्नर थे और उनके कार्यकाल में जितना इलेक्शन कमीशन मजबूत हुआ ना, उससे देश को बहुत ज़्यादा फायदा हुआ। देश में इलेक्शंस इम्पार्शियल ढंग से कंडक्ट होने लगे। उनके कार्यकाल से तो पहले तो इलेक्शन कमीशन की बात को पॉलिटिकल पार्टीज ज़्यादा सीरियसली लेते नहीं थे, बूथ कैप्चरिंग ये सब चीज़ें बहुत होती थी। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो हम अपने आंसर्स में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे ये जो आर्टिकल है ये है कि रिटायर्ड ऑफिशियल्स को, मान लीजिए कोई person as a I A S officer retire हुआ है, क्या रिटायरमेंट के बाद उसे अपने कार्यकाल के दौरान के एक्सपीरियंस की इंफॉर्मेशन पब्लिक के साथ शेयर करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए? बहुत बार आपने देखा होगा रिटायर्ड ऑफिसर्स जो होते हैं वो बुक वगैरह लिखते हैं और बहुत सारी इंफॉर्मेशन वो डिस्क्लोज कर देते हैं, ये क्या सही है क्या गलत है। देखो, सही तो ये है कि जितनी ज़्यादा इंफॉर्मेशन जनता के सामने आएगी कि सरकार में किस प्रकार से कामकाज चल रहा था, क्या कुछ हो रहा था, तो उतनी ही ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी आएगी, जनता उतनी ही ज़्यादा जागरूक होगी, उतनी ही ज़्यादा एजुकेट होगी।
लेकिन नुकसान क्या है? नुकसान ये है, जैसे देखो जो रिटायर्ड सिक्योरिटी एजेंसीज के रिटायर्ड ऑफिसर्स हैं वो काफ़ी बार ज़्यादा इंफॉर्मेशन शेयर कर देते हैं, जिससे देश की सिक्योरिटी को नुकसान हो जाता है, देश की जो इंटरेस्ट है वो खतरे में आ जाते हैं। तो क्या होना चाहिए? जैसे देखो यू एस ए में होता है वही मैकेनिज्म इंडिया में भी अपनाया जा सकता है। यू एस ए में देखो एक लिमिट रखी हुई है तीस साल। ज़्यादातर फाइल्स को तीस साल के बाद अपने आप डीक्लासीफाई कर दिया जाता है। कुछ ही फाइल्स को डीक्लासीफाई नहीं किया जाता है, मतलब जस्ट जो लगता है यू एस ए की सरकार को इनको पब्लिक डोमेन में रिलीज किया गया तो अभी भी खतरा हो सकता है देश की सिक्योरिटी को, सिर्फ उन्हें ही रिलीज नहीं किया जाता, अदरवाइज सभी फाइल्स को तीस साल के बाद यू एस ए में डिस्क्लोज कर दिया जाता है, डीक्लासीफाई कर दिया जाता है। लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं होता। इंडिया में सरकार की सोच ये है कि जनता को जितना कम पता लगे उतना ही सही है। तो हमारे देश में ऐसी कोई टाइम लिमिट नहीं है। होम मिनिस्ट्री समय समय पर कुछ फाइल्स को डीक्लासीफाई करती तो है, लेकिन बहुत कम फाइल्स को डीक्लासीफाई करती है। तो सरकार ने अभी मना किया है रिटायर्ड ऑफिशियल्स को कि आप जिस डिपार्टमेंट में थे उस डिपार्टमेंट के करंट हेड से अनुमति लिए बिना कोई भी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन पब्लिक में मत दीजिए किसी भी माध्यम से, फॉर एग्जांपल बुक के माध्यम से या फिर स्पीच के माध्यम से। तो अगर किसी रिटायर्ड ऑफिशियल को कोई बुक लिखनी है, फॉर एग्जांपल आर ए डब्ल्यू का कोई ऑफिसर है रिटायर्ड, उसे बुक लिखनी है तो उसे आर ए डब्ल्यू के करंट हेड को वो बुक पहले देनी होगी और पूछना होगा क्या मैं ये पब्लिश कर दूं। अगर अनुमति मिलेगी तभी वो बुक पब्लिश की कर की जा सकती है। तो ये कुछ कुछ इन्फॉर्मेशन थी जो हम यहाँ वहाँ यूज कर सकते हैं। अब हम दो चीज़ें डिस्कस करेंगे देखो आज के डिस्कशन में, एक तो Ethanol Blending प्रोग्राम जो इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है और दूसरा आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे Ethics का। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। First important article ethanol blending programme से संबंधित है। आप जी एस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो Ethanol Blending प्रोग्राम के बारे में हम जानें तो बेसिक्स तो हमें पता होने चाहिए ना। इथेनॉल है क्या? जब Ethanol Blending प्रोग्राम में इथेनॉल के बारे में ही हमें नहीं पता होगा तो कंसेप्ट क्लैरिटी नहीं आएगी। तो पहले तो हम इथेनॉल के थोड़े से बेसिक्स जान लेते हैं। इथेनॉल जिसे ethyl alcohol, grain alcohol, drinking alcohol या फिर सिंपली अल्कोहल के नाम से जाना जाता है, ये एक ऐसा ऑर्गेनिक केमिकल कंपाउंड है जो वोलेटाइल है। देखो वोलेटाइल केमिकल कंपाउंड्स वो होते हैं जो रूम टेम्परेचर पर आसानी से इवापोरेट हो जाते हैं, यानी गैस की फॉर्म में एमिट हो जाते हैं। फ्लेमेबल है, मतलब आसानी से आग लग जाती है, कलरलेस है और थोड़ी सी गंध भी आती है, इथेनॉल से स्मेल आती है। कैसे प्रोड्यूस होता है? नेचुरली देखो fermentation of sugar by yeast की सहायता से इथेनॉल को प्रोड्यूस किया जा सकता है।
यीस्ट जो कि माइक्रोब्स हैं, फंगस की एक फॉर्म है, इनके द्वारा अगर शुगर की फर्मेंटेशन की जाती है तो बायो प्रोडक्ट निकलता है सी ओ टू और इथेनॉल। इसके अलावा कुछ दूसरी पेट्रोकेमिकल प्रोसेसेस की सहायता से भी इसे प्रोड्यूस किया जा सकता है, जैसे इथाइलिन हाइड्रेशन। इसके बाद ये देखो एक साइको एक्टिव सब्सटेंस है। साइको एक्टिव सब्सटेंस वो सब्सटेंस होते हैं जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम को प्रभावित करते हैं, और जब सेंट्रल नर्वस सिस्टम प्रभावित होता है तो मूड, परसेप्शन, बिहेवियर, इन सब में बदलाव आता है। जैसे देखो अल्कोहल, शराब पी के क्या होता है वही समझ लीजिए। इसे मेडिसिनल एप्लीकेशंस के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है as an antiseptic and disinfectant. Antiseptic का मतलब ये होता है हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की ग्रोथ को प्रिवेंट करना, और डिसइंफेक्टेंट का मतलब होता है बैक्टीरियाज को डिस्ट्रॉय करना। नेक्स्ट पॉइंट, इथेनॉल को एज ए फ्यूल सोर्स भी इस्तेमाल किया जा सकता है, और सबसे लास्ट में इसे केमिकल सॉल्वेंट के तौर पे भी इस्तेमाल किया जा सकता है कुछ दूसरे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की सिंथेसिस में। तो ये हमने इथेनॉल के बारे में कुछ बेसिक्स डिस्कस किए। इसके बाद अब हम Ethanol Blending प्रोग्राम के बारे में जानते हैं। Ethanol Blending प्रोग्राम में क्या होता है, इथेनॉल को ऐड किया जाता है कुछ दूसरे रेलेवेंट फ्यूल्स में, फॉर एग्जांपल पेट्रोल में, ताकि उस फ्यूल को और ज़्यादा एफिशिएंट बनाया जा सके। जैसे देखो ये पेट्रोल है, पेट्रोल में अगर इथेनॉल ऐड किया जाता है ना, तो ये होगा Ethanol ब्लेंडेड पेट्रोल। इसके फ़ायदा क्या होंगे, मतलब पेट्रोल में अगर इथेनॉल ऐड किया जाता है तो क्या फ़ायदे होंगे? फ़ायदे देखो होंगे, चूंकि इथेनॉल में ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स होते हैं तो इससे पेट्रोल जो है वो कंप्लीटली बर्न हो जाता है, मतलब पूरी तरह से पेट्रोल का यूटिलाइजेशन हो जाता है। और जब फ्यूल पूरी तरह से यूज हो जाता है तो एमिशन काफ़ी कम होता है। तो एक तो जो फ्यूल है वो टोटली यूटिलाइज हो गया एफिशिएंटली, दूसरा एमिशन भी कम हुआ, ये दूसरा फायदा है, एमिशन कम हुआ, पेट्रोल पूरी तरह से यूटिलाइज हो गया। तीसरा पेट्रोल यूज भी तो कम हुआ ना, क्योंकि हमने उसमें इथेनॉल ऐड कर दिया। अब एक लीटर में आपने पंद्रह परसेंट तो इथेनॉल ही डाल दिया, तो पेट्रोल तो कम यूज हुआ ना। और पेट्रोल डीजल ये जिन क्रूड ऑयल से बनते हैं, और क्रूड ऑयल हमें दूसरे देशों से इंपोर्ट करना पड़ता है, हम हमारी जो डिपेंडेंसी है वो <coughs> सॉरी दूसरे देशों पे है क्रूड ऑयल को इंपोर्ट करने के लिए, तो हमारी डिपेंडेंसी भी कम होती है Ethanol Blending की सहायता से। ये एक बार आप प्रोसेस देख लीजिए पूरी। इथेनॉल प्राप्त होता है काफ़ी सारी क्रॉप से, जैसे शुगर केन या फिर दूसरे फूड ग्रेन से, इनकी फर्मेंटेशन होती है तो इथेनॉल प्लस में कार्बन डाइऑक्साइड बायो प्रोडक्ट मिलते हैं। प्यूरिफिकेशन के बाद प्योर इथेनॉल मिलता है जिसका ब्लेंडिंग की जाती है दूसरे फ्यूल्स के साथ, फॉर एग्जांपल पेट्रोल।
उसे ले जाया जाता है, ट्रांसपोर्ट किया जाता है पेट्रोल स्टेशंस पर, और पेट्रोल की जगह पेट्रोल स्टेशन पर मिलता है इथेनॉल इथेनॉल ब्लेंडेड पेट्रोल, जो कि ज़्यादा एफिशिएंट है और कम एमिशन इससे होता है। सरकार की तरफ से देखो इथेनॉल ब्लेंडेड प्रोग्राम स्टार्ट किया गया था दो हज़ार तीन में, और कुछ दिनों पहले तक लक्ष्य ये था कि दो हज़ार तीस आते आते पेट्रोल में बीस परसेंट इथेनॉल होना चाहिए, समझ गए। लेकिन अब सरकार ने क्या किया है, एकदम से जो टारगेट है वो और ज़्यादा एम्बिशियस बना दिया है। सरकार ने कहा है दो हज़ार तीस छोड़िए, दो हज़ार पच्चीस आते आते हम ये इंश्योर करेंगे जो भी पेट्रोल बिकेगा उसमें बीस परसेंट इथेनॉल होगा। तो पहले दो हज़ार तीस का टारगेट था, उसे कम करके अब दो हज़ार पच्चीस कर दिया गया है। सरकार का अनुमान ये है कि पाँच सौ पचास बिलियन डॉलर ऑयल को इंपोर्ट करने पर पाँच बिलियन डॉलर हम पैसे बचा सकेंगे अगर इथेनॉल ब्लेंडेड जो प्रोग्राम है उसे दो हज़ार पच्चीस से पहले पूरा कर लिया जाता है। तो इस प्रकार से अभी तक तो देखो हमने इथेनॉल ब्लेंडेड प्रोग्राम के बारे में डिस्कस कर लिया, फायदे ही फायदे नज़र आ रहे हैं, नुकसान तो अभी तक कोई नज़र आया नहीं। लेकिन देखो आज के इस आर्टिकल में राइटर नुकसान की बात करते हैं इथेनॉल ब्लेंडेड प्रोग्राम से। मतलब राइटर कहते हैं ज़्यादा जल्दबाजी सरकार को नहीं करनी चाहिए। क्यों ऐसा क्यों बोलते हैं राइटर? देखो वैसे तो हमने डिस्कस किया इथेनॉल जो है वो शुगर केन और दूसरे फूड ग्रेन से प्राप्त किया जा सकता है, लेकिन हमारे देश में फिलहाल ज़्यादातर जो इथेनॉल है वो शुगर केन से ही प्राप्त किया जाता है। तो अगर सरकार ने टारगेट को और ज़्यादा एम्बिशियस बनाया है, दो हज़ार पच्चीस रखा है सरकार ने टारगेट, तो मतलब शुगर केन की डिमांड बढ़ेगी, क्योंकि इथेनॉल प्राप्त करने के लिए ज़्यादा शुगर केन चाहिएगा तो शुगर केन की डिमांड बढ़ेगी और फार्मर्स ज़्यादा शुगर केन उगाएंगे। अब देखो शुगर केन को उगाने में ना पानी ज़्यादा यूज़ होता है, तो शुगर केन को ज़्यादा उगाया जाएगा तो देश के जो वाटर रिसोर्सेज हैं वो और ज़्यादा डिप्लीट होंगे। कई बार क्रॉप पैटर्न में दिक्कत आ जाती है, जैसे अभी किसान जो हैं वो वाटर की अवेलेबिलिटी और सोइल टाइप के हिसाब से फसल उगाते हैं, जैसे वीट राइस, राइस छोड़िए वीट मान लीजिए। लेकिन फार्मर्स को लगने लगा कि शुगर केन की डिमांड ज़्यादा है, ज़्यादा पैसे मिल रहे हैं, तो जहाँ पे फार्मर्स वीट उगाते थे, गेहूँ उगाते थे, वहाँ पे ट्यूबवेल लगा के ग्राउंड वाटर को यूटिलाइज करके वो शुगर केन उगाना स्टार्ट कर देंगे, तो क्रॉप पैटर्न बिगड़ जाएगा, वाटर रिसोर्सेज जो हैं वो वेस्ट होंगे, बहुत सारे नुकसान होंगे अगर बिना सोचे समझे सरकार इस प्रकार से जल्दबाजी में इथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम को प्रमोट करती है।
और देखो क्रॉप पैटर्न अगर गड़बड़ाता है, मान लीजिए जहां पे लोग राइस उगाते थे वहां पे अब शुगर केन उगाना उन्होंने स्टार्ट कर दिया है, तो इन इंपॉर्टेंट क्रॉप्स जैसे राइस इत्यादि की अवेलेबिलिटी भी कम हो जाएगी। मतलब दूसरी फूड क्रॉप्स पर प्रेशर आएगा अगर शुगर केन की डिमांड एकदम से बढ़ जाएगी। वैसे सरकार ने बोला तो है हम ग्रेन डिस्टिलेशन यूनिट्स इस्टेब्लिश करेंगे ताकि शुगर केन के बजाय दूसरे फूड ग्रेन्स से भी इथेनॉल प्राप्त किया जा सके, लेकिन देखो ग्रेन डिस्टिलेशन यूनिट्स इस्टेब्लिश करने में वक्त लगेगा, रातों रात ये नहीं हो सकता। लास्ट में कंक्लूजन में देखो ये कहा जाता है कि सरकार को इस पूरे प्रोग्राम के बारे में एनालाइज करना चाहिए, क्योंकि Ethanol Blending प्रोग्राम सिर्फ एक टूल है, एक प्रोग्राम है ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन को कम करने के लिए। इसके अलावा भी सरकार बहुत कुछ कर रही है, जैसे रिन्यूएबल एनर्जी पे फोकस कर रही है। हाँ, चूंकि देखो ये इथेनॉल भी प्लांट से प्राप्त होता है जिनको फिर से उगाया जा सकता है, तो इसे भी रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी कहते हैं, लेकिन दूसरे रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी भी तो है। सरकार ये तो कतई नहीं चाहेगी कि हाँ वाटर रिसोर्सेज जो हैं वो हमारे बुरी तरह से प्रभावित हों इस Ethanol Blending प्रोग्राम की वजह से। और कोविड नाइन्टीन की वजह से वैसे भी क्रूड ऑयल की जो डिमांड है वो कम हुई है, और अभी ग्लोबल इकोनॉमिक सिचुएशन इतना भी इम्प्रूव नहीं हुई है कि इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड ऑयल की जो प्राइसेस हैं वो एकदम से ज़्यादा बढ़ जाएं। तो ये सारे जो ऑप्शंस हैं वो सरकार को एनालाइज करके इस प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करना चाहिए। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया Ethanol Blended प्रोग्राम के बारे में। चलते हैं आगे। इसके बाद हम थोड़ा सा Ethics डिस्कस करते हैं। हमारी नेक्स्ट वैल्यू है सिविल सर्विसेज की फाउंडेशन वैल्यूज में Empathy. Empathy देखो एक वैल्यू है, ये एक साइकोलॉजिकल कंसेप्ट है। Empathy डील करती है दूसरे लोगों की थिंकिंग से, दूसरे लोगों की पर्सपेक्टिव से। एग्जाम्पल की सहायता से समझते हैं। काफी बार देखो यूपीएससी डिफरेंस पूछ लेती है, सिंपैथी, Empathy, अल्ट्रुइज्म, कंपैशन, इन सब चीजों के बीच डिफरेंस क्या है एग्जाम्पल्स के साथ समझते हैं, आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। इस बार देखो आपका यूपीएससी में सिलेक्शन हो जाएगा, आप इतनी ज़्यादा मेहनत कर रहे हो तो आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। और एज्यूम कर लेते हैं कि आपका पहला ही अटेम्प्ट है, तो देखो अगले साल आप तो सिविल सर्वेंट बन गए, लेकिन किसी का क्लियर नहीं हुआ फर्स्ट अटेम्प्ट में, उसका प्रीलिम क्लियर नहीं हुआ, तो आपको पता है कि उस पर्सन को दुख हुआ होगा, तो आप उस पर्सन को सांत्वना देने की कोशिश करते हो क्योंकि आपको लगता है उसको दुख हुआ होगा, ये सिंपैथी है।
तो Empathy क्या है? Empathy देखो ये है, मान लीजिए आपका चौथे अटेम्प्ट में क्लियर हुआ, उसके बाद किसी पर्सन का दूसरे अटेम्प्ट में क्लियर नहीं हुआ, तो आप उस पर्सन के शूज में रख के अपने आप को देख रहे हो कि हाँ मेरा भी दूसरे अटेम्प्ट में नहीं हुआ था, तो जब मुझे कितना ज़्यादा दुख हुआ था, मुझे कैसा फील हो रहा था, तो इस पर्सन को जिसका अब नहीं हुआ है इसको भी ऐसा ही फील हो रहा होगा। यहाँ पे जो डिफरेंसेस दिए हुए हैं आप इनको एक बार पढ़िए। Empathy का मतलब होता है समझना कि दूसरे लोग क्या फील कर रहे हैं, क्योंकि आपने भी पास्ट में वैसा ही एक्सपीरियंस किया है, तो आप बेहतर ढंग से रिलेट कर सकते हो कि उसके मन में अभी क्या चल रहा होगा, कैसे महसूस हो रहा होगा। जैसे सिंपल देखो एक एग्जांपल और देता हूं। कोई पर्सन है मिस्टर ए, मिस्टर ए के कैंसर हुआ था, लेकिन इलाज अच्छे से हो गया, मिस्टर ए की जान बच गई। लेकिन मिस्टर ए ने कैंसर से लड़ने के लिए बहुत संघर्ष किया। उसके बाद मिस्टर बी मिस्टर ए को पता लगता है कि एक और पर्सन है मिस्टर बी, इनको भी कैंसर हुआ है। तो मिस्टर ए बेहतर ढंग से मिस्टर बी के इमोशंस को समझ सकते हैं, क्योंकि जिस सिचुएशन से आज मिस्टर बी गुजर रहे हैं उसी सिचुएशन से मिस्टर ए पहले गुजर चुके हैं। तो वो मिस्टर बी के शूज में अपने आप को रख के सोच सकते हैं कि मिस्टर बी के मन में क्या चल रहा होगा। तो ये Empathy है। और सिंपैथी क्या है? मिस्टर ए को कैंसर नहीं हुआ है, वो सिंपल पर्सन है, कोई बीमारी नहीं है, जबकि मिस्टर बी को कैंसर हुआ है। तो मिस्टर ए को लगेगा कि हाँ कैंसर हो गया, बुरी बात हो गई, सांत्वना दी जाएगी, ठीक हो जाएगा, लेकिन वो समझ नहीं सकेंगे कि मिस्टर बी के मन में आखिरकार चल क्या रहा है। वो मिस्टर बी के शूज में अपने आप को रख के नहीं देख सकेंगे कि उनको कैसे फील हो रहा होगा, उनके क्या इमोशंस होंगे, किस प्रकार से वो सिचुएशन का सामना कर रहे होंगे। नहीं, सिंपैथी में ये सब चीजें नहीं होता, Empathy में होता है। तो Empathy एक बड़ा एटीट्यूड है as comparison to sympathy. Empathy में देखो पर्सनल अंडरस्टैंडिंग होती है, जबकि सिंपैथी में दूसरे के एक्सपीरियंस को समझने की कोशिश की जाती है कि क्या ये बोल रहा है, कैसे बिहेव कर रहा है, कितना इसको दर्द हो रहा होगा, सब कुछ देख के समझने की कोशिश की जाती है। तो ये डिफरेंस आप याद रखिएगा, यूपीएससी पूछ सकती है। बाकी तो ये नॉर्मल सी चीज़ें हैं, जैसे डॉक्टर है, डॉक्टर पेशेंट के साथ रिलेट करता है क्योंकि डॉक्टर पहले ऐसी सिचुएशन में रहा है, ये हुई Empathy. डॉक्टर सिंपली फैमिली को कंसोल करने की कोशिश करता है। तो इस प्रकार से हमने Empathy और सिंपैथी के बीच डिफरेंस को समझा। अब बात करते हैं अल्ट्रुइज्म की। देखो अल्ट्रुइज्म का सिंपल मतलब होता है बिना किसी स्वार्थ के दूसरों के लिए काम करना, दूसरों की वेलबींग के लिए काम करना। जैसे मिस्टर ए को कैंसर हुआ था, उसका इलाज हो गया। अब जो लोग कैंसर से पीड़ित हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा Empathy है मिस्टर ए के अंदर। तो मिस्टर ए के पास कुछ पैसे हैं, वो अपने पैसे चैरिटी में देके कैंसर के इलाज के लिए एक संस्थान खुलवाते हैं।
यानी वो बिना किसी स्वार्थ के एफर्ट्स लगाते हैं दूसरों की वेलबींग के लिए। तो ये चीज होगी अल्ट्रुइज्म। अल्ट्रुइज्म में क्या होता है? एक्शन होता है। Empathy में एक्शन नहीं होता। आप दूसरों की भावनाओं को समझ सकते हो क्योंकि आप उस सिचुएशन से गुजरे हो, आप दूसरों के जूते में रख के अपने आप को देख उनको देख सकते हो। ये हुई Empathy. लेकिन Empathy के बाद जब पर्सन एक्शन लेता है तो वो होता है अल्ट्रुइज्म। समझ गए? मिस्टर ए को कैंसर हुआ था, कैंसर का इलाज हो गया, उसके बाद मिस्टर बी को कैंसर हुआ तो मिस्टर बी के इमोशंस को समझा जा सकता है मिस्टर ए के द्वारा। ये हुई Empathy. अब मिस्टर बी के इलाज के लिए कोई हॉस्पिटल नहीं है तो मिस्टर ए के पास पैसे हैं, वो कैंसर संस्थान का निर्माण करवाते हैं। ये हुआ अल्ट्रुइज्म। अल्ट्रुइज्म का लेना देना होता है एक्शन से। तो ये अल्ट्रुइज्म के बारे में हमने समझा। नेक्स्ट एक चीज और है कंपैशन। कंपैशन का क्या मतलब है? कंपैशन देखो एक प्रकार से सिंपैथी ही होती है, लेकिन बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग सिंपैथी। मदर टेरेसा का एग्जाम्पल आप ले सकते हो। मदर टेरेसा ने वीकर लोगों के लिए काम किया, उनके दुख दर्द को समझा। हालांकि देखो मदर टेरेसा ने कभी उन हालातों का सामना नहीं किया था जिन हालातों का सामना वीकर सेक्शन करते हैं। उनको कोई ऐसी गंभीर बीमारी नहीं हुई थी, वो गरीब नहीं थी, लेकिन फिर भी उन्होंने दुख दर्द को समझा और दुख दर्द को दूर करने के लिए निकल पड़ी उनकी हेल्प के लिए। मतलब है तो सिंपैथी ही, लेकिन बहुत ही स्ट्रॉन्गर सिंपैथी है। अगर देखो हम ऑर्डर वाइज लगाएं, सबसे स्ट्रॉन्ग क्या है? सिंपैथी है, Empathy है या फिर कंपैशन है। सबसे वीक तीनों में से देखो सिंपैथी है। सिर्फ आप दूसरों के दुख दर्द को समझते हो लेकिन स्ट्रॉन्ग तरीके से नहीं समझते हो। उससे स्ट्रॉन्ग है Empathy. Empathy में आप दूसरों के जूते में अपने आप को रखते हो और दूसरों की फीलिंग्स को समझते हो। उससे स्ट्रॉन्ग है कंपैशन। कंपैशन है तो सिंपैथी ही, लेकिन बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग सिंपैथी, इतनी स्ट्रॉन्ग कि आप दूसरे पर्सन की हेल्प करना स्टार्ट कर देते हो, उनकी वेलबींग के लिए काम करना स्टार्ट कर देते हो। देखो अल्ट्रुइज्म और कंपैशन में एक चीज, एक डिफरेंस ये है। अल्ट्रुइज्म की जब हमने बात की थी बिना स्वार्थ के लिए दूसरों की वेलबींग के लिए काम करना, अब अल्ट्रुइज्म में दूसरों की वेलबींग दूसरे कोई भी हो सकते हैं, अमीर हो सकता है, गरीब हो सकता है, किसी भी सेक्शन का पर्सन हो सकता है। अल्ट्रुइज्म में जब आप बिना स्वार्थ के लिए किसी के लिए काम करते हो, लेकिन कंपैशन में जब आप दूसरों के लिए काम करते हो तो वो वीकर सेक्शंस होने चाहिए। समझ गए? कहीं आपको ये लगे फिर अल्ट्रुइज्म और कंपैशन के बीच डिफरेंस क्या है। अल्ट्रुइज्म क्या होता है? जब आपके अंदर Empathy है किसी के लिए और आप दूसरों के लिए काम करना स्टार्ट कर देते हो बिना किसी स्वार्थ के, जैसे कैंसर वाला हमने एग्जांपल डिस्कस किया था, तो वो अल्ट्रुइज्म है। और कंपैशन क्या है? आपके अंदर सिंपैथी है किसी के लिए, लेकिन सिंपैथी इतनी ज्यादा है कि आप कुछ हेल्प करना स्टार्ट कर देते हो उन लोगों की, तो ये कंपैशन है। लेकिन अल्ट्रुइज्म और कंपैशन में डिफरेंस ये है कि अल्ट्रुइज्म में आप बिना स्वार्थ के हेल्प करते हो किसी की भी, चाहे वो अमीर हो, गरीब हो, किसी भी वर्ग का हो, लेकिन कंपैशन में आप हेल्प करते हो सिर्फ वीकर सेक्शंस की।
तो ये हमने चार टर्म्स के बारे में डिस्कस किया। Empathy क्या है, सिंपैथी क्या है, कंपैशन क्या है, अल्ट्रुइज्म क्या है। एक मिनट के अंदर अंदर अगर फिर से समराइज करूं ताकि आपके बिल्कुल दिमाग में छप जाए। सिंपैथी का मतलब होता है जब आप दूसरों के दुख दर्द को समझते हो, दूसरों की सफरिंग को समझते हो। Empathy का मतलब यह होता है कि आप दूसरों के जूते में अपने आप को रखते हो और दूसरे की फीलिंग्स को समझते हो कि इसको कैसे महसूस हो रहा होगा, क्योंकि पास्ट में आप भी उसी सिचुएशन से गुजरे हो। अल्ट्रुइज्म का मतलब क्या होता है? अल्ट्रुइज्म का मतलब होता है जब आपके अंदर किसी दूसरे के लिए Empathy है और आप बिना स्वार्थ के दूसरों के लिए काम करना काम करना स्टार्ट कर देते हो, क्योंकि आपको पता है दूसरे पर्सन कैसे महसूस कर रहे होंगे, कैसे दुख का सामना कर रहे होंगे। तो ये अल्ट्रुइज्म है। अल्ट्रुइज्म में आप किसी की भी हेल्प करते हो, चाहे अमीर हो, गरीब हो, किसी भी सेक्शन का हो, किसी भी वर्ग का हो। कंपैशन क्या है? कंपैशन एक प्रकार से सिंपैथी ही होती है, लेकिन बहुत ही स्ट्रॉन्ग सिंपैथी, इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सिंपैथी कि आप निकल पड़ते हो दूसरे लोगों के लिए काम करने के लिए, और वो दूसरे लोग वीकर सेक्शंस होने चाहिए। अगर हम ऑर्डर में लगाएं तो सबसे कमजोर जो जो एटीट्यूड है वो है सिंपैथी, सिंपैथी से स्ट्रॉन्ग एटीट्यूड है Empathy, Empathy से स्ट्रॉन्ग एटीट्यूड है कंपैशन। तो ये हमने चारों टर्म्स के बारे में समझा। Empathy का देखो यूज बहुत ज़्यादा है। जब आपके अंदर Empathy है, आप सिविल सर्वेंट बन गए, आपके अंदर Empathy है, आप गरीब लोगों के दुख दर्द को समझ सकते हो कि इसको स्कीम का लाभ नहीं मिल रहा है तो इसको कैसे फील हो रहा होगा। यानी आप तीन सौ साठ डिग्री के एंगल से सोच सकते हो जब आपके अंदर Empathy है। कोई भी आप पॉलिसी बना रहे हो, एडवाइस दे रहे हो लीडर्स को, तो आप समझते हो गरीब का दर्द क्या है, अच्छी पॉलिसीज बनाने में मदद मिलती है। दूसरा, आप दूसरों के इमोशंस को, दूसरे के फीलिंग्स को समझ सकते हो। आपके अंदर जो एटीट्यूड है वो दया वाला आता है, आपका व्यू फ्लेक्सिबल होता है, आपके अंदर लॉजिकल थिंकिंग इनकलकेट होती है, आप दिमाग लगा के सोच सकते हो, मेरिट के साथ सोच सकते हो चीज़ों को। ये सब फायदे होते हैं Empathy के। सिविल सर्वेंट्स के लिए Empathy कितनी ज़्यादा यूजफुल है, देखो मैं आपको सीधा सीधा बताता हूँ। जब ब्रिटिशर्स हमारे देश पर राज कर रहे थे तो उस समय वो लोग जो सिविल सर्वेंट बनते थे वो हाईली क्वालिफाइड होते थे, उनको नॉलेज बहुत ज़्यादा होती थी, लेकिन फिर भी वो जनता के लिए काम नहीं करते थे। ऐसा क्यों? क्योंकि उनके अंदर Empathy नहीं होती थी। उनके लिए अच्छा काम करना मतलब ब्रिटिश राज के लिए अच्छा काम करना, समझ गए? सिंपल अगर एक एग्जाम्पल में हम समराइज करें, आप किसी सिविल सर्वेंट को कितने ही गरीबी की थ्योरी पढ़ा लो, कोई फायदा नहीं होगा जब तक आप उसको ये नहीं सिखाओगे कि गरीब लोग कैसे सफ़र करते हैं। जब वो सिविल सर्वेंट ये समझ जाएगा कि गरीब लोगों का दुख क्या है, दर्द क्या है, उनकी फीलिंग्स क्या है, तब वो सिविल सर्वेंट अच्छे से काम कर सकेगा गरीब लोगों के लिए, बजाय उसको कि आप गरीबी की बड़ी बड़ी थ्योरीज पढ़ाओ, what is poverty, ये वो फलान, तो लेकिन वो समझ नहीं पाएगा, गरीब लोगों के लिए अच्छे से काम नहीं कर पाएगा। जब उसके अंदर Empathy होगी वो बहुत ही इफेक्टिव रूप से गरीब लोगों के लिए काम कर पाएगा।
Empathy देखो इमोशनल इंटेलिजेंस से भी डील करती है। इमोशनल इंटेलिजेंस को हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। इमोशनल इंटेलिजेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है डिसीजन मेकिंग के लिए, अच्छे डिसीजन लेने के लिए, और Empathy होना ज़रूरी है इमोशनल इंटेलिजेंस के लिए। और हमारे सोसाइटी में आपको पता है स्टीरियोटाइपिंग काफ़ी होती है, जैसा हमने पहले डिस्कस किया। पहले से एज्यूम कर लिया जाता है, धारणा मन में बना ली जाती है कि इस कास्ट के लोग ऐसे होते हैं, इस धर्म के लोग ऐसे होते हैं, जेंडर ये नहीं कर सकता, ये जेंडर वो नहीं कर सकता। मतलब बहुत सारी नेगेटिव फीलिंग्स, नेगेटिव धारणाएं बना ली जाती हैं। उन धारणाओं को ओवरकम करने के लिए Empathy की वैल्यू होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अब क्वेश्चन ये उठता है, Empathy को कैसे इनकलकेट किया जा सकता है। Empathy को देखो इनकलकेट किया जा सकता है लिटरेचर के माध्यम से, सिनेमा के माध्यम से। पच्चीस परसेंट सीट्स जो हैं वो वीकर सेक्शंस के लिए रिजर्व की गई हैं हमारे देश में राइट टू एजुकेशन एक्ट के अकॉर्डिंग। फ़ायदा इसका एक ये भी होगा कि दोनों क्लासेस के लोग, अमीर घरों के बच्चे हों या फिर गरीब घरों के बच्चे हों, एक दूसरे के दुख दर्द को समझेंगे, Empathy उनके अंदर इन कल्टीवेट होगी। इवन देखो सभी जो प्रमुख फेस्टिवल्स हैं, सभी धर्मों के फेस्टिवल्स पर छुट्टी होती है ताकि एक धर्म के लोग दूसरे धर्म के फेस्टिवल्स में पार्टिसिपेट करें और उन दूसरों धर्मों के तौर तरीकों को समझें, कल्चर को समझें, कस्टम्स को समझें। इससे भी Empathy कल्टीवेट होती है। इसके अलावा देखो झुग्गी झोपड़ियों में विजिट करके, स्लम्स में विजिट करके दूसरे लोगों के दुख दर्द को समझा जा सकता है, Empathy की वैल्यू कल्टीवेट की जा सकती है। और एक बार जब सिविल सर्विसेज में सिलेक्शन हो जाता है, आई ए एस में सिलेक्शन हो जाता है, तो भारत दर्शन पे भेजा जाता है ताकि समझा जा सके गरीब लोगों के फीलिंग्स को, उनके दुख दर्द को। तो ये सारे मेथड्स अपनाए जाते हैं Empathy की वैल्यू को कल्टीवेट करने के लिए, नर्चर करने के लिए, क्योंकि आज के समय में मॉडर्न ईरा में सिविल सर्वेंट्स के लिए Empathy की वैल्यू का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तभी वो समाज में अच्छे से काम कर पाएंगे। यहाँ पे आप Governance की डायमेंशन भी दीजिएगा। अगर Empathy होती है सिविल सर्वेंट्स में तो Governance अच्छी होगी, सिटीजन फ्रेंडली एडमिनिस्ट्रेशन होगा, लोगों में सेंस ऑफ जस्टिस की फीलिंग आएगी। तो ये सब चीज़ें आप लिख सकते हो Empathy की सिग्निफिकेंस में या फिर Empathy के फ़ायदों में। तो हमारी आज की इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.